हेलो जी कैसे हैं आप सब मेरा नाम है गाहितरी और आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है उमीद करती हो आप सब अपने घरों पर विल्लकुल ठिक ठाक से होंगे तो जी आज का जो मैंने मेकप लुक किया है वो आप कभी भी फेस्टिवल पे या पार्टी पे जब भी मैं कोई वीडियो डालू उसका नोटिविकेशन आपको मिल सके तो जी बढ़ते आँगे वीडियो की तरफ तो चलिए सबसे पहले मैंने फेस्टिवाश कर लिया है फिर मैंने यहाँ पे कॉलजिन का टोनर लिया है और उसको अपने पूरे फेस पर लगा लिया है टोनर लगाने से हमारी स्किन अच्छी रहती है और हम डेली में कोई मेकप ना भी करे है तो भी टोनर और सीरम लगाएầy cads इसके बाद मैंने अजिब सेरम लिआ है कोलजिन का सीरम है यह अज़ुको लिगा रहा हूं डउन्टट करें अपने फेसपे अगर मैं कुछ मेकप नहीं भी करती हूँ तो भी मैं अपने घर पे डेली में टोनर और सिरम तो ज़रूरी लगाती हूँ उसके बाद मैंने यह प्राइमर लिया है प्राइमर लगाने से हमारा मेकप है जो वो काफी देर तक स्टे करता है और जो हमारा foundation base होता है, वो अच्छे से हो जाता है, उसका base अच्छे से बन जाता है, अटक्रियों बीच बीच पे, sorry, sorry, हाँ जी, तो प्राइमर लगाने के बाद मैं यहाँ पर foundation लिया है, मैंने मियोन का, उसको अपने हाथ में ले लिया है, और dot dot करके अपने पूरे face पर ल करेंगे जब तो उसको भीगो कर पहले रखे और यहां मैं एक बाद और कहना जाओगी, जब आप अपना मेक अप कर लेते हैं, उसके बाद ब्यूटी ब्लेंडर को जरूर धो कर रखे लगाने से पहले भी और लगाने के बाद भी, उससे जो हमारा स्की नोता उस पे इसको डइपड़ रखे हैं, इसको ब्रगड करना चाईए, इसको ब्लाद को यूज़ प्रगड़ कर नहीं करना चाईए, प्यूटी ब्लेंडर को यूज़, अच्छा जी, अब मैं यहां पर बिल्कुल नेक पे भी अच्छा से ब्लेंड कर रहूं ता कि मेरें फेस्काãy औ उसके बाद मैंने लिये यहां लिया है बेभी- लिप की लिपम लगा होगी अपने लिपस परिऊने लिपस लेदोनी अपने लिपस पर, यहां में ने शि demainिनम लिए मिनी सोग लिया है ब्रश का अपने पूरे फेज फेज पर लिए लगाने से जब हमको पसीना आदाए तो हमारा मेकप जलती से खराब नहीं होता है और हमारा जो मेकप होता है अच्छे से स्टे कर जाएगा वह काफी लोंग लास्टिंग रहेगा शॉर्ट वर्ट्स में तो जी है मैंने बिल्गुल अपने नेक पे भी लगा लिया और कानों पे लगा लूगी फेस पाउडर को थोड़ी दिर बाद जो फाउंडेशन है जो मेरे स्किन से मैच हो जाएगा भी थोड़ा सा वाइड वाइड दिख रहा है उसके बाद मैने यहां कंसीलर लिया है और अ थोड़ा सा कलर है ठीक से अच्छा से निकल कर आए इसलिए यानि कि अच्छा सा दिखे उसके बाद मैंने यहां पे लिए है ब्लैक कलर की आइब्रो पैंसिल और अपनी आइब्रो फिल कर रही हूँ यहां मैंने अपनी आइब्रोज फिल कर लिए अब मैं दूसरी भी कर लूगी साथ साथी मुझे वैसे जादा आइब्रोज डाक डाक पसंद दियें कई लोग मोटी आइब्रोज रखते है तो जिनको जैसी पसंद हो आप वैसे बना सकते हैं यहां मैंने पहले लिया है आइशेडो ग्रीन कलर का और उसको मैंने ब्रश में लेकर उसको मैं थोड़जा से गोल-गोल करके ब्रश को अपनी आई लीढ है जो फिलगी ग्रे कलर और तो फिल मैं समय साथ सा दूसरी 앞 में भी कर लूगी ताकि जो मेरा दूसरी आख में भी ग्रे कलर का जो मेरी आई लीड है वहाँ पर में आई शेडो लगा रही हूँ आई शेडो को अच्छे से ब्लेंड करना है उसके बाद मैंने यहाँ फ्लेट ब्रश ले लिया अब उसकी हैप से मैंने ग्रीन कलर लिया और जो आई लीड का पार्ट है ब्रश यूज नहीं करना चाहते हैं तो अपनी उंगलियों से ब्लेंड कर सकते हैं जरूरी नहीं कि सारे ब्रश घर इतने होते हैं कुछ ब्रश घर पे हो तो उनसे भी मेकप कर सकते हैं और नहीं भी हो तो उंगलियों से भी कर सकते हैं तो यहाँ मैंने ग्रीन कलर ओड ले यहां मैं ड्रो करूगी, आपको फिंऄ पसंदो दो बनाई है नहीं पसंदो लख बनाई यह पर मैने विंग ड्रो कर रही हूं M fantastic अब मैं दूसरी आख पे भी साथ साथी लाइनर लगा लोगी क्योंकि आज का मेकप जो है मैं दोनों आखों पे कर रही हूँ तो इसलिए मैं बैक कैमरा कुछ दूसरी आख का मेकप नहीं कर रही हूँ इसलिए मैं फ्रेंट कैमरा ही आज दूसरी आख का भी मेकप कर रही हूँ तो जी यहाँ पर मैंने लाइनर भी लगा लिया है वो आपकी इच्छ है आप मोटा लाइनर लगाए या बतला लाइनर लगाए हाँ जी तो अब मैं लोगी यहाँ पर एक आईशेडो और जो मेरा छोट्टू वाला ब्रश है मिनी ब्रश उससे मैं लोगी पिच कलर सॉरी पिच कलर गिलिटरी कलर है गे उसको लगाओगी अपनी आईलेट के अंदर सेंटर पार्ट से स्टार्ट करते वे स्टार्टिंग से स्टार्ट करते वे और उस पर लगा लोगी सही से जादा जादा ही लगाओगी क्योंकि मुझे थोड़ा गिलिटरी सा आईशेडो चाहिए आज तो मैंने यहाँ पर पिछ कलर का गिलिटरी वाला आईशेडो ले लिया है और उसको ब्लेंड कर रही हूँ अगर आपको glittery वाला eyeshadow यूज करना और लाइनर पहले लगा है क्योंकि अगर जब हम glittery वाला eyeshadow लगा लेते पहले उसके बाद liner लगाते तो फो लाइनर ठीक से लगता नहीं है इसलिए आज मैंने liner पहले लगा है और glittery वाला eyeshadow बाद में यूज कर रहे हूं हुआ उसके बाद लिया है मैंने लेक में का इकवनिक काजल, अबने जो वर्टर लाइन है इंडिक से स्टाट करते हो भी मैं इस स्टाइटिंग पर जाओगी मैं इचाल अबन कर लगा रही हूँ ताकि जो मेरा काजल है उपर वर्टर लाइन पर भी ठीक से लग जा है अब मैं दूसरी आख पे भी काजल लगा लूगी आप चाहे तो मोटा काजल लगाईए और पसंद दे तो पतला लगाईए मुझे मोटा काजल अच्छा लगता है उससे आखे थोड़ी बड़ी और सुन्दर दिखती है काफी अच्छी दिखती है आखे फिर हंजी तो यहाँ मेरी दोनों आखों पे काजल भी लग गया है उसके बाद मैंने स्पोंज वाला अप्लिकेटर लिया और उसमें से अपनी आई शेड़ो पैलेट से ग्रीन कलर लिया और अपनी जो काजल है उसके नीचे मैं समच कर दूगी दूसरी आख में भी समच कर दिया है अब मैंने यहाँ मशकारा लिया मिनी सो का मशकारा है यह और अपनी आई लेशेश पे मशकारा लगा रही हो अब मैंने दुनों आखों पे मशकारा भी लगा लिया है तो जी मैंने यहाँ लिया है मिनी सो का हाइलाइटर और जो अपने आखों का स्टार्टिंग वाला पार्ट होता है उसके आगे आगे थोड़ी सी स्पेस होती है वहाँ पे मैंने हाइलाइटर लगाया है उसके बाद मैंने अपने आईब्रो बॉन होती है जो वहां पर भी हाइलाइटर लगाया और उंगली पर लिया थोड़ा सा हाइलाइटर और अपनी चिक बॉन पर लगाऊगी ब्रश से भी लगा सकते हैं लेकिन मेरे को थोड़ा उंगलियों से लगाने से थोड़ा कमफर्ट लगता है उसके बाद यहां हाई लगाने के बाद अब मैंने यहां पर फलपी ब्रश लिया है और उस पर से थोड़ा से जो डार्क वाला रेड कलर होता है वो लिया और अपने आप चाहे जादा लाली लगाईए चाहे कम लगाईए मैं थोड़ा सा कम लाली लगाऊगी और स्माइल करते वे लगाईए जब भी आप ब्लश करेंगे तो उसके बाद मैंने यहां लिया ब्रश और उसमें लिया लूस पॉर्डर और उसको पूरे एक बर फिर से अपने पू अथाम रांट करेंगे जो थोड़ा से अफटयर के थी आप घ्कक खढ़ा दिखे और वो अपने lips पर लगा रही हूँ जब भी matte की lipstick लगानी हो आपको तो lip balm पहले लगाई है उससे ही होता है कि जब हम matte की lipstick ऊंस करता है फिर जो मारे lips होते हैं वो काफि dry dry नहीं दिखते हैं हाँ जी अब मैंने एक tissue लिया और जो मेरी extra lipstick होईगी इसको मैं क्लीन करह häufूँ। उसके बाद मैंने my makeup fixer लिया है, उसको कह सकती है, थोड़ा शेख UFO के आगेे मेज़र दैसे भी लिया है मेir मेंज़र लिख लेका चाहिए, पहında आखो दाशी मेकप के वे भिया है। तो हम जी, हाँ हो गया मेरा मेक अप कम्प्लीट, देख सकते हैं आप अब पारी है ड्रेस चेंज करने की, तो मिलती हूँ ड्रेस चेंज करके तो जी, यह है मेरा फाइनल लुक, क्यासा लगा जरूर बताईएगा, तो आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, ओके बाई बाई आप इतना ही नेक्स चेंज करके रिए, आप तक किला जगाती हूँ देख सा करने की, तो मिलती है शीया है, अब पारी है, तो मिलती है जिया है इतना है, तो मिलती है वीडियो में, जिए जिए पैसे जिए, पारी है मैं खुद नूँ सजामा तेरे लिए नखिरे अधामा तेरे लिए